हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Techno Mahal के एक और नए वीडियो में। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं JET के syllabus के बारे में। तो 2020 का जो syllabus होगा वो क्या होगा और किस प्रकार से चेंज हुआ है, वही इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये इस बार का जो क्वेश्चन पैटर्न है वो पहले से दे चुका है, तो आप इसके वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और इसके वेबसाइट का लिंक यहाँ मैं आपको दिखा दे रहा हूँ और मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हूँ, तो वहाँ पर आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि किस तरह से चेंज हुआ। तो यहाँ पर जैसा कि देख सकते हैं, मैं पिछले वीडियो में बताया हूँ कि 5 भागों में डिवाइड किया गया है। तो पहला है डोमेन का ट्रेड रिलेटेड क्वेश्चन। जो ट्रेड रिलेटेड क्वेश्चन रहता है वो आपके जो डिप्लोमा में पढ़ाई की है वहीं से क्वेश्चन आएगा। जो मेन आपके जो कोर्स सब्जेक्ट है, मान लीजिए आप इलेक्ट्रिकल के हैं तो इलेक्ट्रिकल में जितने भी कोर्स सब्जेक्ट है, जिस तरह से इलेक्ट्रिकल मशीन हो गया, सर्किट थ्योरी हो गया और भी स्विच गियर प्रोटेक्शन हो गया, तो जो जो मेन टॉपिक्स होते हैं उन मेन टॉपिक से क्वेश्चन रहते हैं। तो आपने डिप्लोमा में जितनी भी पढ़ाई की है वही सारे आपको दिए जाएगा और सारा है बेस डिप्लोमा के syllabus पे। और मैंने इस पर इलेक्ट्रिकल और mechanical के ऊपर वीडियो बनाया हूँ, तो आपको आई बटन में भी मिल जाएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं दूसरे जो जनरल एप्टीट्यूड है। तो जनरल एप्टीट्यूड के कहाँ से आता है? तो जनरल एप्टीट्यूड जो स्टैंडर्ड कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए जो बुक होता है वहीं से इस तरह के क्वेश्चन रहते हैं। और जनरली ये स्टैंडर्ड क्वेश्चन रहते हैं और ना उतना भी ज़्यादा हार्ड नहीं होता है और यह आसानी से आप बना सकते हैं। तो इसका भी वेटेज बहुत ही ज़्यादा होता है, क्योंकि अब 3 मार्क्स का है। जिस तरह से ये वेटेज में हम बात करते हैं 5:3 होता है, 15 मार्क्स का होता है। तो जनरल एप्टीट्यूड यहाँ पे आप यदि कर लेते तो आपका 15 मार्क्स सिक्योर हो जाएगा। अब यहाँ पे इंग्लिश का है, तो इंग्लिश का तो कोई syllabus नहीं होता है। यहाँ पे जो ग्रामर से रिलेटेड जो जो क्वेश्चन रहते हैं वो आते हैं और नियरेस्ट मीनिंग आते हैं। तो इंग्लिश के लिए आप क्या कर सकते हैं, आप कोई भी कॉम्पिटिटिव बुक को उठा लीजिए और उसको आप वहाँ से इंग्लिश से वो प्रैक्टिस कीजिए। लेकिन ये आप इतने कम दिन में नहीं कर पाएगा, तो मेरा सजेशन यही रहेगा कि आप इंग्लिश को अभी छोड़ दीजिए और जो बाकी जो जनरल एप्टीट्यूड है उसको प्रैक्टिस कीजिए, उसमें ज़्यादा मार्क्स भी है। तो चलते हैं नेक्स्ट। तो करंट इंडस्ट्रियल ट्रेंड। तो करंट इंडस्ट्रियल ट्रेंड आपको करना क्या है, तो जो इंडस्ट्रीज़ में अभी हो रही है और किस तरह से एडवांस हो चुकी है और क्या क्या चीज़ें आ चुकी है इंडस्ट्री में, उसी से रिलेटेड क्वेश्चन आती है। तो जिस तरह से लास्ट ईयर इंडस्ट्रियल 4.0 था, तो उसी प्रकार से इसमें क्वेश्चन है जो सैम्पल पेपर में आप देख सकते हैं। तो जिस तरह से लिखा हुआ AI का फुल फॉर्म क्या है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो इस तरह से क्वेश्चन जो आते हैं वो इंडस्ट्रियल 4.0 के अंदर आते हैं। तो आप इसकी तैयारी कैसे कर सकते हैं? तो इसके जो वेबसाइट है capabilitydevelopment.org, वहाँ पे जाके देखिए एक ई लर्निंग का सेक्शन है, वहाँ पे बहुत सारे कोर्सेज दिए गए हैं। तो उस कोर्सेज में इंडस्ट्री से रिलेटेड एक दो कोर्स है, उसको आप कर सकते हैं। तो इंडस्ट्री 4.0 यदि आप करते हैं तो उससे बहुत सारे क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं, तो वहाँ से आप उसकी तैयारी कर सकते हैं। तो देख सकते हैं मैं यहाँ पे capabilitydevelopment.org पर वेबसाइट पे हूँ। तो यहाँ पे देखिए एक साइड में यहाँ पे मेन्यू के पास आपको एक ई लर्निंग का आपको दिखेगा सेक्शन। तो यहाँ पे देखिए कोर्सेस ओवरव्यू, इंडस्ट्रियल 360 कोर्सेस। तो यहाँ पे आप मैकेनिकल, मेटलर्जी और जो भी इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स है तो अपने हिसाब से यहाँ पे जाके देख सकते हैं। जिस तरह मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ इंडस्ट्रियल 360 कोर्सेस। तो देखिए 360 कोर्सेज में क्या क्या है, industry 4.0, total quality management, e learning suite for corporate managers. तो यहाँ पे देखिए इतने सारे कोर्सेज है। तो इस कोर्सेज में मुझे जो इम्पोर्टेंट लगा है यहाँ पे इंडस्ट्रियल 4.0 और टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट, ये दो कोर्स है जहाँ से आपका जो करंट इंडस्ट्रियल ट्रेंड है वहाँ से आपको क्वेश्चन आते हैं। तो ये जो है पेड कोर्स है, तो आप इसे एक बार देख लें अच्छी तरह से, ओवरव्यू यहाँ पे आके आप पढ़ सकते हैं पहले इसको। तो जिस तरह यहाँ देख सकते हैं कि ये कोर्स दिया हुआ है, इसके बारे में क्या क्या है। तो यदि आपको ये टॉपिक सारे पता है तो आपको ये करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे डेमो लिंक भी दिया है, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पे कोर्सेस पेड कोर्स है, तो इसलिए आपको यहाँ पे देखिए प्राइस भी 2500 लिखा गया। तो यदि आपको इसके बारे में कुछ भी नहीं पता, यहाँ पे देख सकते हैं, इसका डिस्क्रिप्शन में पढ़ लीजिए एक बार। यदि आपके इसको पता है तो आप इसे कर सकते हैं, जो आपको यूजफुल हो सकता है। तो इसी तरह से इलेक्ट्रिकल के भी कोर्सेस हैं और मैकेनिकल के भी कोर्सेस हैं, तो यहाँ से जाके आप इस कोर्सेज को कर सकते हैं। तो इस तरह से आप तैयारी कर सकते हैं। और यदि आप और भी डिस्कस करना चाहते हैं इसके बारे में, कोई आपका डाउट है, तो मैंने एक टेलीग्राम का ग्रुप बनाया, तो वहाँ जाके आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पे डिस्कस कर सकते हैं।
तो चलिए अब बात करते हैं INDUSTRIAL ORIENTED LEARNING के बारे में। तो INDUSTRIAL ORIENTED LEARNING ये जो इंडस्ट्री में यूज़ होने वाले चीज़ें होती हैं, जिस तरह कोई भी इक्विपमेंट हो गया और कोई भी जो टेक्नोलॉजी जो यूज हो रही है जो आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड है। जिस तरह से मान लेते हैं कि मैकेनिकल का है, तो मैकेनिकल में जिस तरह से गियर, पंप और भी जो जो इक्विपमेंट होते हैं और काम में आते हैं, तो उससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मतलब एक पार्टिकुलर आपका जो जोन है वहीं से आपको पूछा जाएगा। तो जो मैकेनिकल के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो उनके जो मेन टॉपिक्स है वो जो वेबसाइट मैंने बताया था वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। मैकेनिकल के सेक्शन में जो जो टॉपिक है वो उन्हीं टॉपिक से आपको आएंगे। तो इसी तरह में इलेक्ट्रिकल का भी है, इलेक्ट्रिकल का इलेक्ट्रिकल मशीन है, और भी जो मान लीजिए कोई एक टॉपिक है या वायर्स हो गया, अर्थिंग हो गया, तो इस तरह से जो टॉपिक्स होते हैं जो इंडस्ट्री में यूज होते हैं उसी तरह से आते हैं। और सेम है आपका ये मेटलर्जी का और भी हो गया दूसरे ब्रांचेस का। तो इस तरह से जाके वो उसके वेबसाइट पर जाके उस कोर्स को अपने अपने सेक्शन में जाके देख सकते हैं, जो आपके लिए यूजफुल हो सकता है। वहाँ पे आप टॉपिक देख लीजिए, आप यदि आपको अच्छी तरह से पता है तो आपके करने की वो कोर्स करने का भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको यदि आपका नहीं हुआ है तो वहाँ जाके आप कर सकते हैं। तो इस तरह से आप इसकी तैयारी कर सकते हैं। तो मिलते हैं ऐसे एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।